तो पहला चार्ट तो मैंने आपको देखिएगा दिखाया था लास्ट वीडियो में, और दूसरा चार्ट में आपको दिखाता हूं एनी टाइम। एनी टाइम समझ रहे हैं, यानी कि तुरंत आपको अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं 1:36 पे देखिएगा बताया गया अप ट्रेंड। उस समय आप देख रहे होते लगातार मार्केट गिर रहा था। कोई भी पर्टिकुलर चैनल आपको देखिएगा ये नहीं बता सकता कि अप ट्रेंड आने वाला है। यहाँ से अप्रॉक्स 300 पॉइंट का अप ट्रेंड बना हुआ है, लेकिन मैं आपको क्विक अप ट्रेंड की बात कर रहा हूँ, स्कैल्पिंग की बात कर रहा हूँ, तो मैं वहां पे 300-200 पॉइंट नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं बिगिनर के साथ हूँ। तो वहां पे अगर आप देखेंगे तो तुरंत आपको देखने को मिलता है 140 पॉइंट का अप ट्रेंड। और मैं आपको यहाँ पे टाइम भी दिखा देता हूँ कि अप ट्रेंड शुरू कहाँ से होता है। 1:30 पे देखिएगा मैंने यहाँ पे चार्ट दिया था, और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ से लेकर देखिएगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक मार्केट गया है। अप्रॉक्स अगर देखेंगे तो 125 से 130 पॉइंट अप ट्रेंड आपको देखने को मिला, और उसके बाद तो अप ट्रेंड कंटिन्यू ही रहा। तो ये सब चीज़ें अगर आप मिस नहीं करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, कल मिस मत करिएगा। एनी टाइम यानी कितने टाइम में मार्केट भागने वाला है ये आपको बताया जाता है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, मिस मत करिएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, एज अ बिगिनर अगर आप हैं तो ये बात दिमाग में रख लीजिए, बाजार एक खबर पे बार बार रिएक्शन नहीं देता। लाइक एक खबर पे अगर उसने बड़ा रिएक्शन पहले दे दिया है तो वो बार बार उस चीज को ज्यादा सीरियस नहीं लेता। थोड़ा बहुत सीरियस ले सकते हैं अगर जो शब्दों का पर्टिकुलर जो घुमाव हो वो अलग हो तो थोड़ा बहुत सीरियस ले सकता है, लेकिन आप कह दो कि एक बार बड़ा फॉल दे चुका है तो उसके बाद भी बहुत ज्यादा सीरियस लेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं आपको ये क्यों बता रहा हूं, क्योंकि देखिएगा खबर आना और उसको पढ़ना समझना बहुत ही डिफरेंट है। आपको खबर तो कोई भी बता देगा, लेकिन समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको देखिएगा कल जब मार्केट डाउन था, डो जोन्स डाउन था, सब कुछ डाउन था, तब भी मैंने आपसे क्या बता दिया कि हम गैप अप खोलेंगे, हम पॉजिटिव खोलेंगे, nothing to worry about it. और आपको भी पता था कि उस पर्टिकुलर सिनेरियो में जहां पे 200 पॉइंट की गिरावट थी डो जोन्स में, उस समय जहां पे फेड का आउटकम भी आना है रात को, आपसे अगर कोई ऐसा कह रहा है तो उसके पीछे एक वजह होती है। वजह यह है कि मैंने आपको बता रखा है कि अगर फेड वही चीज रिपीट करता है जो उसने FOMC की मीटिंग में बोला था, हम पॉज नहीं करेंगे, हम इन्फ्लेशन को लेकर कॉशियस है, हम पॉलिसी को रिस्ट्रिक्टिव रखेंगे, तो ये भी एक निगेटिव न्यूज़ नहीं है, इसको आप न्यूट्रल टू पॉजिटिव न्यूज़ कह सकते हैं। और वही सेम चीज आपको देखने को मिली, उन्होंने वही शब्द दोहराए और वही शब्द दोहराए, तो इसका मतलब है आगे चल के आने वाले देखिएगा दिनों में जल्दी आपको एक अप ट्रेंड आने वाला है। अब मैं आपको बताऊंगा ऐसा क्यों, क्योंकि फेड के ऑफिशियल ने क्या क्या कहा है मैं आपको बता देता हूं कि फेड ऑफिशियल ने देखिएगा क्या कहा है, हायर रेट्स देखिएगा फॉर the some time. अब आप ये मुझे वीडियो के नीचे कमेंट करके खुद बताइएगा कि ये इन्होंने अभी 3 बार की पॉलिसी में कितनी बार बोला है, कितनी बार बोला है, अभी 14-15 दिसंबर को बोला था, आपको भी पता है फेड की आउटकम आया था, मैंने आपको बताया भी था यहाँ पे ये बोलेंगे और then after that देखिएगा मार्केट गिर जाएगा। आप उस दिन का वीडियो भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन अब मिनट्स में कुछ लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि क्या कुछ नया तो नहीं बोल देंगे, क्या ऐसे तो नहीं कह देंगे कि 50-50 के रेट हाइक लगातार चलते रहेंगे, या फिर कुछ ऐसा तो नहीं कह देंगे कि अगर इससे हमें राहत नहीं मिली तो हम पॉलिसी में भी बहुत बड़े चेंजेस कर सकते हैं। तो आपको ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला। फाइटिंग इन्फ्लेशन की बात करी है, हायर इंटरेस्ट रेट की बात कही है, मोर प्रोग्रेस की बात कही है, और देखिएगा कुछ नया नहीं कहा। At a meeting where policymaker raised their key interest rate another half percentage, they expressed the importance of keeping restrictive policy in a place. तो आप समझ सकते हैं कि आप बहुत क्लियरिटी से जानते हैं कि यहाँ पे डेमोक्रेट्स और बाइडन की सरकार बहुत ज़्यादा प्रेशर में है, और आपको भी पता है कि अगले साल इलेक्शन है। तो जब इलेक्शन है तो आपको पता है ये अभी बोला जा रहा है, जैसे ही इलेक्शन का एरा शुरू होगा, जहां पे अभी आप देख रहे हो कांटे की टक्कर देखने को मिली है रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स के बीच में, तो ये पॉलिसी सब चेंज होने लगेगी, सब रिलैक्सेशन वाले मोड आने लगेंगे, सब कैपिटल मार्केट को खुश करने वाली खबरें आने लगेंगी। सेम ऐसा ही आपको यहां पे भी देखने को मिलेगा, क्योंकि मोदी गवर्नमेंट का भी ये आखिरी साल है और उन्हें अगले साल इलेक्शन में जाना है। तो कहीं से भी साल के अंत में आपको ऐसा नहीं होगा कि कोई बहुत बड़ा डाउन ट्रेंड देखने को मिले, आपको डिप देखने को मिलेगा, गिरावट देखने को मिल जाएगी, लेकिन उसके बाद जब अप ट्रेंड शुरू होगा तो वो कंटिन्यू रहेगा, क्योंकि आपको भी पता है कि जो 2% का इनका टारगेट है वो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है रेट हाइक से। वो रेट हाइक से नहीं हो सकता, ये सभी जानते हैं। इवन अगर आप इकोनॉमिक्स का A to B भी पढ़ा होगा आपने, कुछ भी पढ़ा होगा, ABC भी पढ़ा होगा, तो भी आप कह दोगे कि ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसीलिए जब उन्होंने देखिएगा यहाँ पे रेट हाइक की बात कही है तो ये वेल नोन था, तो मार्केट ने ऐसा कोई रिएक्शन नहीं दिया, इवन मार्केट पॉजिटिव हो गए क्योंकि उसमें कुछ नया नहीं था। और हमारी करेंसी ने भी कोई रिएक्शन नहीं दिया डेप्रिसिएशन का, वो भी स्ट्रेंथ में आ गई। फिर हमारे देखिएगा एशिया के किसी भी बाजार ने कोई बड़ा रिएक्शन नहीं दिया, और इवन बॉन्ड मार्केट ने भी कोई बड़ा रिएक्शन नहीं दिया, 3% 4% का ट्रेंड हो जाता, ऐसा कुछ हो जाता। और सारे बाजार अगर आप देखेंगे, चाइना, ताइवान, हैंगसेंग, निकाय, सारे बाजार अगर आप देखेंगे तो पॉजिटिव ट्रेजेक्टरी में आ गए, क्योंकि एक ही बात दोबारा बार बार बोली जा रही है, इसका मतलब कुछ नया नहीं है कहने के लिए। और जब कुछ नया नहीं होता है तो बाजार उस बात को भूल जाता है, जल्दी वो इस बात को भूल जाएगा और डो जोन्स में रिकवरी आएगी, और then after that आपको एक शॉर्ट कवरिंग मार्केट में देखने को मिलेगी। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.